नमस्कार and welcome you all to Drx-Mentor। आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे कि how to become drug inspector. Drug inspector बनने के लिए क्या क्या qualification आपके पास होना चाहिए, क्या एज क्राइटेरिया होता है, किन किन एग्जाम को पास करना पड़ता है जब जाके drug inspector बनते हैं, तो सभी को डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। क्योंकि drug inspector एक ड्रीम हो होती है हर फार्मा कैंडिडेट की। जैसे ही कोई कैंडिडेट बी फॉर्म और डी फॉर्म में एडमिशन लेता है तो उसके मन में कहीं ना कहीं एक ड्रीम जॉब होती है drug inspector की, और drug inspector बनने का एक जुनून भी होता है। बट जैसे ही टाइम पास होता है, मतलब फर्स्ट ईयर से फोर्थ ईयर में आते हैं, तो ये मोटिवेशन थोड़ा लूज हो जाता है due to lack of information. ठीक है, तो ये वीडियो दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है, जो डी फॉर्म कर रहे हैं या फिर जो बी फॉर्म कर रहे हैं उनके लिए भी, और जो फार्मासिस्ट ऑलरेडी हैं या फार्मासिस्ट की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्योंकि मैं बताऊंगा कि जब आप फार्मासिस्ट बन जाएंगे उसके बाद भी कहीं ना कहीं आप एक ड्रीम जॉब के लिए फिर से तैयार होंगे, तो वो कैसे आप तैयार करें या जो अपनी प्रिपरेशन उसको कैसे कंटिन्यू रखें drug inspector बनने के लिए। तो चलिए डिस्कस करेंगे कंप्लीट इस वीडियो में। और उससे पहले यदि अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, सो that आपको इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन रिगार्डिंग फार्मा और स्टडी मटेरियल आपको मिलता रहे। चलिए स्टार्ट करेंगे। इन पॉइंट्स में हम डिस्कस करेंगे drug inspector, drug inspector kaise bante हैं, क्या एग्जाम देना होता है, क्या qualification आपके पास होना चाहिए, एज क्राइटेरिया क्या होता है, क्योंकि एक बहुत बड़ा इशू होता है कि ओवर एज का, वर्क प्रोफाइल की बात करेंगे, सैलरी की बात करेंगे, सिलेबस की बात करेंगे और वैकेंसीज कब कब आती हैं, तो उन सब का डिस्कस करने वाले हैं कंप्लीट इस वीडियो में। ठीक है, सबसे पहले बात करेंगे drug inspector, जिसको हम औषधि निरीक्षक भी कहते हैं। रोल एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात हम आगे करेंगे, लेकिन कैसे बनते हैं या फिर कहाँ कहाँ पे एग्जाम इसका होता है। तो आप drug inspector दोनों जगह बन सकते हैं, सेंट्रल में भी बन सकते हैं और स्टेट में भी बन सकते हैं। सेंट्रल में drug inspector बनने के लिए आपको यूपीएससी एग्जाम कंडक्ट कराता, कराता है, उसको पास करना होता है। स्टेट में वेरियस स्टेट एजेंसीज हैं, जैसे मध्य प्रदेश हो गया, मध्य प्रदेश में प्रोफेशनल बोर्ड ऑफ एग्जामिनेशन कराता है, बिहार में बीपीएससी कराता है, महाराष्ट्र में एमपीएससी कराता है। ज़्यादातर जगह पीएससी ही इसका एग्जाम कंडक्ट कराता है, पब्लिक सर्विस कमीशन एपीएससी कराता है आसाम में, हरियाणा में एचपीएससी कराता है, एचपीपीएससी हिमाचल में कराता है, जीपीएससी गुजरात में कराता है, आरपीएससी गुजरात यहाँ पे राजस्थान में कराता है, यूकेपीएससी उत्तराखंड में होता है, टीएनपीएससी तमिलनाडु पीएससी अपना खुद का एग्जाम कंडक्ट कराते हैं drug inspector का। ठीक है, तो आप ये दोनों जगह बन सकते हैं। इसकी थोड़ी सी वैकेंसी के बारे में हम आगे बात करेंगे, कब कब इनमें वैकेंसी आती है। रोल एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात करेंगे सबसे पहले कि जो drug inspector होता है उसका रोल क्या होता है। तो सिंपल सा जो सबसे पहले जो हमें पता होता है कि इंस्पेक्शन का काम होता है। इंस्पेक्शन जैसा कि आपको पता है कि दो जगह इंस्पेक्शन होता है, एक तो जो मेडिकल स्टोर्स होते हैं, मेडिकल स्टोर हो गया या वेयर जो जहाँ पे बल्क में डिपोट वगैरह होता है वहाँ पर, और दूसरा होता है जो ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं, जैसे कि सी जी एच एस हो गया, ई एस I C हो गया, यहाँ पर जो भी ड्रग होती हैं, जैसे कि स्टोर में या फिर काउंटर पर ड्रग होती हैं, तो उनको इंस्पेक्ट करने का काम होता है यूपीएससी के थ्रू। जो सेंट्रल गवर्नमेंट के Drug Inspector होते हैं वो इंस्पेक्ट करते हैं। और जो मेडिकल स्टोर हो गया या फिर जो जैसे कि होलसेल फार्मेसी होती हैं उनमें जो इंस्पेक्ट करता है वो होता है स्टेट फार्मा। यहाँ पे मैं आपको क्लियर कर दूँ, स्टेट जो Drug Inspector होते हैं वो मेडिकल हो गया और जहाँ पे जैसे आ, आपके होलसेल फार्मेसीज होते हैं उनमें इंस्पेक्ट करते हैं। और जो सी जी एच एस हो गए, ई एस I C होते हैं, उनमें सी यू पी एस सी के थ्रू जो सेंट्रल गवर्नमेंट के Drug Inspector होते हैं वो इंस्पेक्ट करते हैं। मैं भी जब जहाँ पर सी जी एच एस में था तो वहाँ पर Drug Inspector आते थे। वो क्या करते थे, जैसे आपने कई बार न्यूज़ में सुना होगा कि कोई जो पर्टिकुलर बैच होता है मेडिसिन का वो डिसकंटिन्यू कर दिया जाता है। गवर्नमेंट अथॉरिटी के थ्रू एक नोटिफिकेशन आता है कि ये बैच अब कंटिन्यू होता है, इसको डिसकंटिन्यू होता है, इसको आप यूज़ नहीं करेंगे, ठीक है। वो सिंपली क्या करते हैं कि जैसे आ, मैं जब था वहाँ पर सी जी एच एस में, तो उनने क्या किया, Drug Inspector आए, उनने सैंपल लेके गए। सैंपल लेने के बाद उनने लेबोरेटरीज में दे देते हैं, जो भी टेस्टिंग लेबोरेटरी होते हैं वहाँ से जो एनालिस्ट होते हैं वो एनालिसिस करते हैं और फाइनली बताते हैं कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। यदि कोई भी प्रॉब्लम नहीं है तो वो उसको क्लियरेंस दे देते हैं, बट यदि कोई प्रॉब्लम होती है जैसे डिसोल्यूशन से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है, या फिर उसमें ए पी आई की जो क्वांटिटी है वो कम है, या फिर उसमें कोई जैसे रेनिटिडिन के केस में आपने सुना होगा कि उसमें एक वो होता है इम्प्योरिटी होती है जिसके कारण बहुत सारे कैंसर के केसेस अराइसिस हुए थे। आप कमेंट कर सकते हैं यदि आपको पता है कि रेनिटिडिन में कौन सा इम्प्योरिटी होती है जिसके कारण उसको डिसकंटिन्यू किया गया था, ठीक है, तो वो आप कमेंट करके बताइएगा इस वीडियो में। तो ऐसे ही यदि कोई उसमें प्रॉब्लम आती है तो वो फिर रिपोर्ट करते हैं Drug Inspector को। Drug Inspector फिर अथॉरिटीज़ को बताता है और अथॉरिटीज़ क्या करते हैं, फिर एक नोटिफिकेशन जारी करते हैं कि ये जो पर्टिकुलर बैच है या फिर जो पर्टिकुलर मेडिसिन है उसको डिसकंटिन्यू करना है। तो ये होता है काम सेंट्रल गवर्नमेंट का। और जो जैसे स्टेट के होते हैं, स्टेट में भी जो फार्मासिस्ट होते हैं वो जाके इंस्पेक्ट कर, कर सकते हैं। यदि कोई प्रॉब्लम होती है, यदि उनको पुअर मैनेजमेंट लगता है कि वहाँ पर एसी होना चाहिए या फ्रिज में जो जैसे कुछ मेडिसिन होती हैं उनको स्टोरेज कंडीशन की वजह से यदि प्रॉब्लम है तो वो ऑब्जेक्शन कर सकते हैं। तो ये काम होता है स्टेट फार्मासिस्ट का, सॉरी स्टेट Drug Inspector का। इंडस्ट्री को इंस्पेक्ट कर सकते हैं कि वो प्रॉपरली मेंटेन कर रहे हैं कि नहीं, रिकॉर्ड ठीक है कि नहीं, वहाँ पर जो कंडीशंस चाहिए होती है मैन्युफैक्चरिंग के लिए तो वो सारा कुछ इंस्पेक्ट करते हैं आपके सेंट्रल गवर्नमेंट के भी Drug Inspector और आपके स्टेट गवर्नमेंट के भी Drug Inspector. पॉलिसी मेकर जो भी जो अथॉरिटीज़ होती हैं उनको कोई सजेशन वगैरह देना होता है ड्रग रिलेटेड या फिर उनके जो रेगुलेशन के बारे में, तो वो आपके Drug Inspector का एक ये भी काम होता है। ड्रग ट्रैफिकिंग, अब ये क्या होता है, ये सिंपल सा जैसे आपने सुना होगा कि कई बार कोरेक्स जैसे जो कोई सी एन एस स्टिमुलेंट ड्रग होती हैं उनकी ज़्यादातर सेल बढ़ जाती है, मतलब लोग उनको कंज्यूम करने लगते हैं एज एन ड्रग एब्यूज़। तो वो सब चीज़ों को रेगुलेट करना भी Drug Inspector का एक काम होता है। तो ये उनका रोल एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती है। अब क्या qualification होनी चाहिए Drug Inspector बनने के लिए, तो आपके पास डिग्री इन फार्मेसी होना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पर मैं आपको ऐड कर दूँ कि यदि आप डिप्लोमा कर रहे हैं, डिप्लोमा इन फार्मेसी कर रहे हैं, तो आप प्लीज़ आपको बी फॉर्म करना चाहिए। बी फॉर्म करने का फ़ायदा क्या होगा, कि आप जैसे डी फॉर्म के बाद लकली आप फार्मासिस्ट बन जाते हैं तो चार पाँच साल जैसे ही आप जॉब करेंगे, तेईस चौबीस की उम्र में यदि आप फार्मासिस्ट बन जाते हैं तो आपके पास जैसे चार पाँच साल पास होंगे तो आपको एक डीमोटिवेशन था होगा और आपको एक जो जॉब होती है फार्मासिस्ट की वो मतलब थोड़ा सा बोरिंग सी हो जाती है क्योंकि उसमें एक ही वर्क प्रोफाइल होती है, जैसा कि आपको पता है कि सिर्फ मेडिसिन इशू करना है। तो जो भी थोड़े से इंथुसियास्टिक होते हैं, जो भी यदि कुछ बनना चाहते हैं ड्रीम जॉब, जैसे मैंने आपको बताया था अर्लियर कि जिनका मोटिवेशन कंसिस्टेंट रहता है वो Drug Inspector बन जाते हैं। तो ऐसे मेरे बहुत सारे फ्रेंड हैं जो कि ऑलरेडी फार्मासिस्ट की जॉब कर रहे थे और अब Drug Inspector बन चुके हैं, ठीक है। तो और मोस्टली जो Drug Inspector बनते हैं वो फार्मासिस्ट या फिर कहीं ना कहीं जॉब कर रहे होते हैं वही बनते हैं। तो मैं भी यही आपसे कहूँगा कि यदि आप डिप्लोमा कर रहे हैं या कर चुके हैं और यदि आपके पास जॉब नहीं है तो आप बी फॉर्म ज़रूर करें। बी फॉर्म करने के बाद क्या होगा कि आपके पास अपॉर्चुनिटीज़ बहुत ज़्यादा हो जाएंगी। तो जैसे ही आपको यदि कोई डीमोटिवेशन लगता है फार्मासिस्ट की जॉब में, यदि आपका मन करता है कि मैं एक अच्छी जॉब करूं, जैसा कि आपको पता है कि जब आप फार्मासिस्ट रहते हैं तो आप अट्ठाईस सौ ग्रेड पे पे इंटर होते हैं और अड़तालीस सौ ग्रेड पे पे रिटायर होते हैं, ठीक है। बट यहाँ पर क्या होता है कि जैसे ही आप फार्मासिस्ट से Drug Inspector बनेंगे तो यहाँ पर आपका जो रिटायरमेंट पे रहेगा फार्मासिस्ट में वो यहाँ पर आपका स्टार्टिंग होगा, अड़तालीस सौ ग्रेड पे यहाँ पर स्टार्टिंग होती है। और कई स्टेट में तो ये चौवन सौ तक भी होता है, जिससे राजस्थान की बात करें तो ये चौवन सौ होता है, ठीक है। तो एक ये सैलरी मोटिवेशन, बाकी आपके पास एक बहुत बड़ा पद होता है Drug Inspector का। आप एक आ, जो एडमिनिस्ट्रेशन में आ जाते हैं, जो कि एडमिनिस्ट्रेशन एडमिनिस्ट्रेटिव जॉब होती है, रोल रिस्पॉन्सिबिलिटीज अच्छी होती है, आप ड्रग कमिश्नर तक बन सकते हैं। उसके बाद आगे चल के आप डीसीजीआई वगैरह के यदि बनना चाहते हैं तो आगे आपके पास बहुत अपॉर्चुनिटी होती है, लेकिन फार्मासिस्ट में बहुत लिमिटेड अपॉर्चुनिटी होती है। तो इसलिए आप यदि डी फॉर्म कर रहे हैं तो बी फॉर्म जरूर करें, क्या पता आप नेक्स्ट Drug Inspector हो, Drug Inspector के बाद ड्रग कमिश्नर हो, तो बी फॉर्म के बाद डी फॉर्म जरूर करें। और जो बी फार्मा किए हुए हैं, देखिए उनके पास ऑलरेडी बी फार्म डिग्री है तो वो बहुत सारी जगह अप्लाई कर सकते हैं। और यदि वो लकीली फार्मासिस्ट भी बन चुके हैं, जैसा कि आपको पता है अभी A M C S I C वगैरह के रिजल्ट आने वाले हैं एस जी पी I में, और जो प्लेस्ड होते हैं फार्मासिस्ट में, तो उनके लिए मैं यही कहूँगा कि आपने जब फार्मासिस्ट का एग्ज़ाम क्वालिफाई कर चुके हैं तो आपकी एक प्रिपरेशन एक नेक्स्ट नेक्स्ट लेवल पे है होगी, तभी आपने क्वालिफाई किया है, तो उसको जस्ट कंटिन्यू करने की ज़रूरत है। टाइम अच्छा खासा मिलता है फार्मासिस्ट में, दो तीन साल आप तैयारी करेंगे तो आपका एग्ज़ाम ईजिली क्लियर हो जाएगा, ठीक है। आपके पास एज भी काफ़ी होगी उस टाइम पर, क्योंकि आप जनरली अभी तेईस चौबीस में होंगे, और यदि आपको ये जॉब मिलती है और आप दो तीन साल तक तैयारी कर लेते हैं तो आप इजीली Drug Inspector क्वालिफाई कर लेंगे। और मोस्टली जो कैंडिडेट होते हैं वो फार्मासिस्ट या फिर कहीं जो इंडस्ट्री में जॉब कर रहे होते हैं वही बनते हैं। तो आप अपनी प्रिपरेशन कंटिन्यू रखिएगा, छोड़िएगा मत। फार्मास्यूटिकल साइंस है, जैसे कि फार्मास्यूटिकल मेडिसिनल केमिस्ट्री में एक एम एस सी होता है, तो वो वाले भी यहाँ पर फॉर्म भर सकते हैं। Medicine with specialisation of clinical pharmacology, जैसे एम बी बी एस वगैरह के कोई कैंडिडेट है उनको करना है, या फिर एम एस सी के कोई कैंडिडेट हैं जिनका क्लिनिकल फार्माकोलॉजी एक सब्जेक्ट है तो वो भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। और माइक्रोबायोलॉजी वाले जो कि बीएससी माइक्रोबायोलॉजी से करते हैं, एमएससी माइक्रोबायोलॉजी से करते हैं, वो भी यहाँ पर फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, ठीक है। ये उसकी इसेंशियल qualification होती है। एक्सपीरियंस की बात करेंगे तो एक्सपीरियंस 18 मंथ का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए। ये लेकिन ईज़ कर दिया गया है। जो रिसेंट अभी यूपीएससी में एग्जामिनेशन हुआ था Drug Inspector का, उसमें कंडीशन थी कि यदि यहाँ पर 18 मंथ एक्सपीरियंस वाले ज़्यादा कैंडिडेट होंगे तब फ्रेशर्स को यहाँ पर एलिजिबल नहीं किया जाएगा। बट यदि कम होंगे, कैंडिडेट कम होंगे, तब क्या होगा कि जो भी फ्रेशर्स कैंडिडेट होंगे जो कि सिर्फ बी फॉर्म वाले हैं उनको यहाँ पर प्रायोरिटी दी जाएगी। लेकिन ये जो रूल है ये कई स्टेट में, जैसे कि मैं बात करूँ मध्य प्रदेश में, mp में मैंडेटरी नहीं है कि आपके पास 18 मंथ का एक्सपीरियंस होना चाहिए। ऐसी कई स्टेट्स हैं जहाँ पर मैंडेटरी नहीं है, लेकिन ऐसी भी स्टेट हैं जैसे कि यूपी हो गया, महाराष्ट्र हो गया, यहाँ पर आपके पास 18 मंथ का एक्सपीरियंस होना चाहिए। बट गवर्नमेंट क्या कर रही है, अब इसको ईज कर रही है, लूज कर रही है, क्योंकि इसके कारण थोड़ी सी डिस्क्रिपेंसीज आ रही थी, लोग फर्जी तरीके से सर्टिफिकेट वगैरह बनवा रहे थे, तो उस सबको अब रिमूव करने के लिए ये जो एक्सपीरियंस वाला कॉलम है ये हटाने की लिए चल रहा है। यदि ये हटा दिया जाएगा, या वैसे भी आपको पता है यूपीएससी ने ईज़ कर ही दिया है, तो सभी जगह ये ईज़ हो जाएगा और ये इसमें आपको रिलैक्सेशन एक्सपीरियंस में मिल जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट एज की बात करें, एक बहुत बड़ा क्राइटेरिया होता है कि जो ओवर एज हो जाते हैं वो फॉर्म नहीं भर पाते हैं, तो यहाँ पर आप थर्टी, जो यूपीएससी की बात कर रहा हूँ मैं, यूपीएससी और स्टेट में थोड़ा सा, स्टेट में अपना अपना होता है उनका जो भी एज रिलैक्सेशन का, बट यूपीएससी की बात करें जो कि स्टैंडर्ड होता है, तो अनरिजर्व और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के थर्टी ईयर तक यहाँ पर फॉर्म भर सकते हैं। ओबीसी कैटेगरी वाले थर्टी थ्री तक भर सकते हैं। एससी एसटी और जो एक्स सर्विस मैन है और जो सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉय हैं वो थर्टी फाइव तक यहाँ पर फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, ठीक है। ये हो गया आपका एज क्राइटेरिया। स्टेट में डिफरेंस होता है, स्टेट में कुछ ज़्यादा रिलैक्सेशन भी आपको मिल सकता है, वो नोटिफिकेशन से क्लियर होगा। जब भी कोई नोटिफिकेशन आएगा तो हम उस रिगार्डिंग में कोई वीडियो, सेपरेट वीडियो बना देंगे। सैलरी की बात करें, सैलरी डिफरेंट होती है। अब फर्दर मैं बात करूँ तो ये यदि हम सेंट्रल की बात करें तो सेंट्रल में सैलरी बहुत अच्छी होती है और जो आपके स्टेट होते हैं उनमें थोड़े अलाउंसेस भी कम होते हैं और वहाँ कई स्टेट है वहाँ पर सेवन्थ पे कमीशन की जगह सिक्स पे कमीशन चल रहा है, तो वहाँ पे सैलरी कम बनती है। लेकिन हम स्टैंडर्ड की बात करते हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट कितनी सैलरी बनती है, तो ये एक लेवल सेवन्थ पे के अकॉर्डिंग लेवल एट की जॉब है। बेसिक की बात करें तो सैंतालीस हज़ार छः सौ आपकी बेसिक बनती है। इसके बाद अदर अलाउंसेस मिलते हैं, जैसे कि आपको टीए मिलता है, डीए मिलता है और एचआरए मिलता है। ये तीनों जो अलाउंसेस हैं वो रिवाइज होते हैं time to time. As of now आज की डेट में यदि आप Drug Inspector बनते हैं तो आपको लगभग सत्तासी हज़ार छः सौ चार आपकी नेट पे होगी, मतलब जो कि टोटल सैलरी आपकी बनेगी। अब इसमें डिडक्शन होते हैं, तीन डिडक्शन होते हैं आपके जनरली। एक तो आपका होता है न्यू पेंशन स्कीम का होता है, दूसरा आपका टैक्स, आप टैक्स स्लैब में आते हैं तो उसका होता है, और एक आपका होता है हेल्थ फैसिलिटीज़ का सेंट्रल गवर्नमेंट में। जैसे कि आप सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉय हैं तो हेल्थ Facility आपको मिलती है, तो उसका भी कुछ ढाई तीन सौ रुपये आपका यहाँ पे कटता है। तो आफ्टर डिडक्शन लगभग आपकी लगभग मान के चलिए कि एटी थाउजेंड तक इन हैंड सैलरी आज की डेट में बनेगी। जब आप बनेंगे उस टाइम पे, जैसे आप 2025-26 में बनते हैं तो उस उस टाइम तक भले ही एट्थ पे कमीशन आ जाए या फिर जो H R A T A D A वगैरह रिवाइज हो जाएंगे तो आपकी सैलरी और ज़्यादा हो जाएगी। तो ये सैलरी की बात हो गई। लीव वगैरह की यदि हम बात करें तो लीव जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय मिलती है वो वैसे ही मिलती है, जैसे कि आपको तीस ई एल मिलती है, दस सी एल मिलती है, दस मेडिकल मिलती है और आप ई ओ एल ले सकते हैं। ई ओ एल जितना चाहे ले सकते हैं, मैक्सिमम सिक्स मंथ तक आप ले सकते हैं। उसमें थोड़ा सा ये रहता है कि आपको सैलरी नहीं मिलती है, लेकिन यहाँ पर आपको सैलरी मिलती है और अदर अलाउंसेज भी मिलते हैं जिनके बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे। यूपीएससी की वैकेंसी के बारे में बात करेंगे कि यूपीएससी वैकेंसी कब कब आती है। देखिए यूपीएससी की वैकेंसी बहुत क्रिटिकल होती है। जनरली जब इलेक्शंस होते हैं तभी ये वैकेंसी देखने को मिल, मिलती है। दो की बात करूंगा, जैसे यूपीएससी 2014 में इलेक्शंस हुए थे तो इसका नोटिफिकेशन 2014 में आया था, लेकिन इसका एग्जाम 2015 में हुआ था, जब 2015 में आई थी और एक अच्छी खासी वैकेंसी 140 समथिंग ये वैकेंसी देखने को मिली थी। उसके बाद से अभी तक कोई इतनी खासी वैकेंसी देखने को नहीं मिली। फिर एक यूपीएससी ने एग्जाम कराया था 2018 में, उस टाइम भी इलेक्शंस थे, 19 में इलेक्शंस थे, ठीक है, तब भी आ, ये वैकेंसी आई थी और वहाँ पर लगभग 25 पोस्ट थी। 2022 में रिसेंटली देखने को मिला था, इसमें भी I think post मैं क्लियर नहीं हूँ, बट यहाँ पर भी अच्छी खासी पोस्ट तीस I think तीस प्लस पोस्ट यहाँ पर आई थी 2022 में। इसका एग्ज़ाम हो चुका है, ठीक है, एग्ज़ाम अभी रिसेंटली 2023 में हुआ था। mp की बात करेंगे तो मध्य प्रदेश में तो हमेशा जब चुनाव होते हैं तभी ये वैकेंसी आई है। 2013 में आई थी, 2018 में आई और 2022 में रिसेंटली आई और 2023 में इसका एग्ज़ाम हुआ था। एग्ज़ाम होने के बाद अभी उसका रिजल्ट भी आ चुका है और जो भी कैंडिडेट क्वालिफाई किए थे वो ज्वाइन भी कर चुके हैं। तो ये वैकेंसी बड़ी डिफ़िकल्ट होती है drug inspector की, क्योंकि ये जब इलेक्शंस वगैरह होते हैं तब ये वैकेंसी आती है, अदरवाइज ये वैकेंसी देखने को नहीं मिलती है। तो ये मैंने मध्य प्रदेश के बारे में बता दिया और यहाँ पर यूपीएससी के बारे में बता दिया। अदर स्टेट में भी अपनी आती है और मैंने देखा है मोस्टली जब भी इलेक्शंस होते हैं तभी ये वैकेंसी आती है। तो अपनी प्रिपरेशन कंटिन्यू रखिएगा, वैकेंसी जब अपने टाइम पर ही आती है, आपके हाथ में है नहीं वैकेंसी लाना, बट आपके हाथ में प्रिपरेशन करना है तो वो आप कर सकते हैं, वो अच्छे से कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट टेस्ट स्कीम की बात करें तो ये डिफरेंट होती है दोनों में ही, स्टेट में भी और यूपीएससी के थ्रू भी। जैसे स्टेट की बात करें तो कई, जैसे मध्य प्रदेश में 200 नंबर का एग्ज़ाम होता है, 200 नंबर में सिलेबस की हम आगे डिस्कस करेंगे। यूपीएससी में 300 मार्क्स का आता है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये इंग्लिश में ही आता है, लेकिन स्टेट में बाइलिंगुअल होता है। जैसे अदर आपके साउथ से हैं तो साउथ की लैंग्वेज भी आती है, इंग्लिश भी आती है। यूपीएससी में एक आ, ये डिसएडवांटेज होता है कि इसमें नेगेटिव मार्किंग होती है, there will be penalty of wrong answer. लेकिन स्टेट वगैरह में, जैसे कई स्टेट में मैंने देखा, मध्य प्रदेश में ये नहीं होता है, मतलब आपकी जो नेगेटिव मार्किंग वो नहीं होती है, यूपीएससी में होती है। तो इसके लिए आपको प्रिपेयर होना पड़ेगा। यूपीएससी 300 मार्क्स का क्वेश्चन पेपर आता है, 300 में से नेगेटिव मार्किंग भी होती है, फिर आपको क्वालिफाइंग मार्क्स भी होते हैं, तो वो क्वालिफाई करने के बाद आप फिर फार्मासिस्ट जो ड्रग इंस्पेक्टर बनते हैं। ये अभी का था जो लेटेस्ट आया था, इसमें भी रिवीजन होते रहते हैं, इसमें सिलेबस में रिवीजन देखने को मिलेगा आपको, मार्क्स में रिवीजन देखने को मिलेगा। तो जैसे ही कोई भी वैकेंसी आएगी तो उससे रिलेटेड मैं आपको एक अपडेटेड वीडियो बना दूंगा। नेक्स्ट सिलेबस की बात करें तो सिलेबस भी कंफर्म नहीं होता है, सर्टेन नहीं होता, निश्चित नहीं होता है, ये हमेशा टाइम टू टाइम चेंजेस होते रहते हैं इसमें, ठीक है। जैसे कि कोई पॉलिसी नहीं आई है तो उसके बारे में इसमें इंक्लूड कर देते हैं, या फिर कोई सिलेबस वगैरह वो इंक्लूड कर देते हैं, नॉन टेक का थोड़ा पोर्शन डिफर कर देते हैं, तो वो थोड़ा सा डिफरेंस होता है कि बता पाना कि सिलेबस क्या आएगा। बट यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, मेजर पोर्शन जो आपको मिलेगा वो आपका बी फॉर्म का पोर्शन ही मिलेगा। जो जीपेट का रहता है, जीपेट का सिलेबस रहता है, यदि वो आपने कवर कर लिया तो आपका फार्मा क्लियर हो गया। थोड़ा बहुत रिवीजन होगा, कुछ नई गाइडलाइंस आएंगी वो आपको पढ़ना पड़ेगा। बट यदि आप प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप जो भी आपका जीपेट का सिलेबस है, ठीक है, जीपेट में भी मैं आपको बताऊं तो आपको जो टेस्टिंग से रिलेटेड है, क्योंकि अल्टीमेटली आपको काम क्या करना है वहाँ पे ड्रग टेस्टिंग वगैरह का करना है, गाइडलाइंस वगैरह का काम करना है, तो आपके पास ज्यूरिस्प्रूडेंस पे अच्छी कमांड होनी चाहिए। मेजर क्वेश्चन यहाँ पर आते हैं फार्मास्यूटिकल ज्यूरिस्प्रूडेंस से, उसके बाद आपके पास कमांड होनी चाहिए एनालिसिस में, और फार्माकोलॉजी में होनी चाहिए, केमिस्ट्री में होनी चाहिए, Pharmacognosy में होनी चाहिए। तो ये मेजर सब्जेक्ट होते हैं, ये आपको पढ़ के रखना है, और यही मेजर सब्जेक्ट आपके हर जगह काम आते हैं, भले वो जीपेट हो या फिर आपका फार्मासिस्ट का एग्जाम हो, सभी जगह यही इन्हीं से क्वेश्चन आते हैं। तो अपनी कमांड इन पर बहुत अच्छे से रखें। बाकी और छोटे छोटे जो मेजर माइनर सब्जेक्ट्स होते हैं उनसे भी क्वेश्चन आते हैं, वो भी आपको पढ़ने की यहाँ पे ज़रूरत है, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पे गाइडलाइंस वगैरह तो देखिए G L P, G M P practice हो गया, जी एल पी हो गया, गुड क्लिनिकल प्रैक्टिसेस हो गया, नॉलेज जो इन्वेस्टिगेशन, क्योंकि आपका अल्टीमेटली आपको इन्वेस्टिगेशन ही करना है तो आपको आना चाहिए ये सब गाइडलाइन वगैरह, तो ये इनको आप अच्छे से पढ़ें, ठीक है। इन्वेस्टिगेशन गाइडलाइन वगैरह हो गया, कंप्यूटर एप्लीकेशन का नॉलेज होना चाहिए, इंग्लिश का नॉलेज होना चाहिए। अल्टीमेटली जो भी ड्राफ्ट वगैरह होते हैं वो इंग्लिश में ही होते हैं, तो आपकी थोड़ी सी इंग्लिश भी अच्छी होनी चाहिए। तो ये सिलेबस की बात हो गई। ये डिफरेंस होता है क्योंकि अब जैसे मैंने आपको बताया था कि जैसे स्टेट में ये वेरी करता है थोड़ा सा, जैसे मध्य प्रदेश की हम बात करें तो mp में ये 200 नंबर का होता है, 200 नंबर में से 100 नंबर का आपका आता है फार्मा से और 100 नंबर का आपका नॉन टेक आता है। फार्मा से भी जो भी जीपेट का सिलेबस है एज इट इज़ वही इसका सिलेबस रहता है, एडिशनल थोड़ी सी गाइडलाइन वगैरह रहती हैं। और नॉन टेक में सभी कुछ आता है, जैसे कि GK, GA, maths, aptitude और उसके बाद आपका कुछ रीजनिंग टाइप के क्वेश्चंस यहाँ पर देखने को मिलते हैं आपको 100 नंबर के। तो ये डिफरेंट होता है अकॉर्डिंग टू स्टेट। तो जैसे ही कोई स्टेट में वैकेंसी आएगी तो मैं उससे रिलेटेड आपके लिए अपडेटेड वीडियो यहाँ पर बना दूंगा। I hope ये आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड कमेंट करिए। Thank you.